हेलो फ्रेंड आप सभी का स्वागत है आपकी फिनी यूट्यूब चैनल एक्सपर्ट स्टेडी में फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पूसा एक्रिकल्चर इनिवर्सिटी की तरफ से बहुत बड़ी अप्रेट्स निकल कर की सामने आ रहे हैं जो की फ्रेंड पोस्ट लोर डिविजन कलर्क और जुनियर एकाउंटेंट कलर्क का होने वाला है तो फ्रेंड इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा और वीडियो को लाइक कीजेगा इससे क्या होगा फ्रेंड कि मैं जो भी RPCAU से रिलेटेड वीडियो लाऊंगा अब तक नोटिफिकेशन असानी से मिलता रहेगा तो फ्रेंड चलिए बात करते हैं लोर डिविजन कलर्क और जुनियर एकाउंटेंट कलर्क इंपोर्टन नोटिफिकेशन के बारे में तो फ्रेंड मैं फाइनली आ चुका हूँ RPCAU की ओफिसल नोटिफिकेशन के ओपर जो की फ्रेंड यह देखिए यहाँ पर पान जुन दुहर एकीस की डेट में पुब्लिस किया गया था है ना और देखिए यहाँ पर इंपोर्टेंट इंस्ट्रक्शन तुदा कैंडिडिट फूर्ट फूर्ट पोस्ट अफ लोर डिविजन कलर्क LDC एन जुनियर एकाउंट कलर्क है न जो की फ्रेंड यहाँ पर देखिए बिग्यापन दो है ठीक है यहाँ पर नंबर देखिए यहा पर देखिए क्या कहा गया है देखिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन एन अपील टु आल डग एप्लिकेंट्स ठीक है यानि कि सभी एप्लिकेंट्स के लिए इंफॉर्मेशन दिया गया है कि आपने इस विस्विद्याले के विग्यापन संख्या एक अब्लिक दोहर 20 और एक अब्लिक दोहर 21 के अंतरगत विग्यापित लोवर डिविजन कलर्क है ना अवर स्रेने लिफिक और जूनियर एकाउंट्स कलर्क कनिस्ट लेखा लिफिक के पदपर आवेदन किया था है ना मुझे यहाँ सुचित करती हुए हर सै की स्क्रीनिंग सौट लिस्टिट कमेटी दोहरा निरधारित किये गए मापदंडू की अनुशार दिये आवेद को का नाम एनेक्सर 1 एनेक्सर 2 लिस्ट में है वे लिखित परिक्षा में भाग लेने के योग पाए गया है यानि के फिन यह स्क्रीनिंग की गई है जो कि लिखित परिक्षा में सामिल हो पाएंगे औ कोविड-19 की दूसरी लहर के कमजूर पढ़ने के बाद हम इसे आयोजित करने का सोच रहे हैं यानि के फ्रेंड आर्पी-C-E-U का रिपोर्ट है कि यह एक्जाम कंड़क्ट कराना चाह रहे हैं आपकी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए या निन्नय लिया गया है कि आप से इस मामले में आपकी सहयोग की आसा करती हुए अनुरोध है कि आप विद्याले की वेबसाइट पर जाकर दी हुए लिंग के माद्यम से लॉग इन कर वहां मौजुद डेस वर्ड है ना डास वर्ड पर दो सुचना अंकित कर दे फ्रस्ट सुचना क्या होगा फ्रें आमें भाग लेंगे या नहीं ठीक है कहने का मतलब जो कैनेट का स्क्रीनिंग में नाम आया है और दूसरी सुचना आप पदाएं कि आप किस भासा यानि कि हिंदी और अंग्रीजी के माद्यम से लिखित परिक्षा भासा की पीपर को छोर कर देना चाहते है ना यानि कि माच बजे से 21 जुन 22 रात 1169 तक लाइब रहेगा है ना यानि कि फेंड यहां पी इंपोर्टेंस डेट जो दिया गया है पांच जुन 22 से लेकर के 21 जुन 22 यानि कि फेंड बहुत ही कम समय रह गया है यानि कि कल तक है ना आप इस फॉर्म यह अपिल कर सकते हैं उसके बाद ने कि तो आपके लिये परीक्षा परवेस पत्र तयार नहीं किया जाएगा और आप परिक्षा में भाग continuous पर दी जायेगे संभावी तुरुप से परिक्षा जुलाई के पहले पकवाड़े में यानि कि एक जुलाई से 14 जुलाई 2021 के बीच आयोजित की जाएगी यानि कि फ्रेंट देखे यहां पर यह भी expected date बताया जा रहा है कि आपका जो examination होगा फ्रेंट एक जुलाई से दुहर एक जुलाई 2021 से 14 जुलाई 2021 के बीच में कड़ाया जा सकता है यह maybe expected है तो यही वो updates था फ्रेंट आप लोग को यह message गया होगा है आपने form भरते समय जिस mobile number का यूज़ किया होगा उस पर यह RPCAU की तरब से मिल गया होगा तो फ्रेंट आप असानी से इसे feel कर सकते हैं चलिए मैं आपको दिखाता हूँ मैं भी किया हूँ है न देखिए फ्रेंट आपको इसके लिए RPCAU की official site पर जाना होगा ठीक है और RPCAU की official site पर जाकर की फ्रेंट आपको अपना registration number feel करना होगा और विग्यापन सेंख्या भी feel करना परेगा और date of birth भी feel करना परेगा उसके बाद देखिए प्रेंट आपका इस तरह का interface खूल जाएगा तो देखिए यहाँ पर medium of paper instructions in which applicants wants to give their written examination यानि कि किस language में एक्जाम देना चाहते है ना किस भासा में एक्जाम देना चाहते है तो यहाँ पर मैंने स्लेक्ट किया है हिंदी और willingness to appear in written examination यानि कि आप एक्जाम में उपस्तित होना चाहते हैं कि नहीं है ना तो यही वो updates था त इतना ही रखता हूं और फिर मैं आपको RPCAU की all जनकारी सेयर करूंगा ठीक है इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे फिर आज के लिए फिर मिलते हैं आपकी साथ नेक्स वीडियो में और बात करेंगे नेक्स टप्डिए